दमो चतरपुर जिले की सीमा पर चारया के पास विशाल पहाड के तलहती में बनी जोगी दन्ली की गुफा खोजी परटेको के आकर्शन का केंद्र बनता जा रहा है चतरपुर जिले की सीमा में लोहरपुरा की जंगल में जोगी दन्डाम का सिधिस्तर लोगों की आस्था का केंद्र है साथ ही यहाँ पहाडी की रहसमय कुफाएं अपने आप में अदपुत और अनोखी भी है जोगी दन्ड इस्थल पर एक विशाल आकार के पत्थरों की पहाडी में दो गुफाएं हैं लेकिन आज तक इस गुफा का कोई अंतिम छोर पता नहीं लगा गुफा के अंदर अत्यंत दुरकम और संकीन घुमावदाव रास्ते से होते हुए पहाडी के करीब एक किलोमीटर अंदर शिवलिंग विराजमान है एक शिवलिंग पर पहाडी की गाए रूपी आकरती से दूधिया जल्धारा शिवलिंग पर गिरती है तो वहीं पानी की जल्धारा गुफाओं की दुरकम रास्तों से होकर बहर की ओर बहती है जिसके बीच चलकर श्रद्धालू और स्थानी लोग गुफा के अंदर जाते हैं गुफाओं के अंदर प्रविश करना सभी के बस की बात नहीं है क्योंकि यहां अधीरा बहुत रहता है और ऑक्सीजन का जो लेवल है वो भी बहुत कम है अगर सासन और मीडिया के माध्यम से आप कहने चाहते हैं यहां पुल बनवाया जाए या कोई सासन से हमारी के सासन से मंदत हो सके तो यहां परयटक आ सकते हैं और बहुत अच्छी रहस्तमाई गुफाइन है जोगी डंड के अंधर काफी अंधर मतलब अपन को यह लगे का जैसे आपन एक दो किलो मीटर अंधर गए हो और वहाँ जा कि अपन देखते हैं के संकाजी सुयम निर्मत हैं सुयम निर्मत हैं और जब से यह प्रस्वी होगी तभी से गुफाय ना किसी की बनाई हुई है और बड़ी रहस सिद्ध शेत्र जोगी दंड गुफा के पास नागा संत बाबा फलहारी का डेरा बना हुआ है जो हर मौसम में यहीं रहते हैं बाबा की द्वारा यहां जन सहयोग से समय समय पर धार्मिक अनुस्ठान आयोजित किये जाते हैं जिससे भक्तों का आना जाना यहां बना होता ह बाबा ने बताय है कि यहां भगवान शिव ने आकर अराधना की इसके अंदर का रहस आज भी कोई सुलज़ा नहीं पाया जोगी डंड गुफा हमारी बिधानसवा की गराम लोहरपुरा पंजायत में इस्ते थे और प्रकरती की एक बहुत बड़ी दर हुआ रहे जहां पर हमारे साक्षात संकर जी बिराजमान है और वहाँ पर पिछले कारेकाल में मैं आपको बता दूँ कि जनता की मांग थी कि हमाये वन की आवशकता है और यहाँ पर लाइट नहीं है दोनों विवस्थाएं हमारे पिछले कारेकाल में दुरुस्त कराई है वहाँ की कि जितना भी हम से संबह मदद करने का प्रियास करने का बनेगा पूरी तागस से हम संबह मदद करने का प्रियास करेंगे जोगी दंड गुफा, शिव अराधना, साधना के लिए बहतरीन इस्थल है गुफा के अंदर इस्थिर शिवलेंग अती प्राजीन है गुफा के बाहर भी बैटने के लिए अच्छा स्थान है और गुफा के अंदर प्रकृती को छेड़े बिना प्रकाश की विवस्था हो जाए साधी पहाडी के नीचे तक पहुँचने का रास्ता बन जाए तो दूर-दूर से भक्त यहां पहुँचेंगे आयनिच 24-7 के लिए छतरपुर से विनोध मिश्रा की रपोर्ट